इरान किसी भी वक्त कर सकता है इसरेल पर हमला युनिट तैयार है हमला कैसे किया जाना है वो बात प्लान हो चुकी है अब सिर्फ इंतजार है समय और तारीख का कि बदला इरान इसरेल से कैसे लेता है देखे हाल के इस दिनों में जिस तरह से सीरिया के बानिज दूतावास के उपर हमला हुआ था और इसमें इरान के शीर्ष नेतरितों के सहीद जनरल सहीद साथ लोग मारे गए थे अब उसके बाद से इरान कैसे हमला करें इसरेल के उपर लगातार इस प्लानिंग में जुटा हुआ है और बाकाइदा अमेरिका की तरफ से ये बाते कही जा रही है लेकिन साथ ही अमेरिका की खुफिया रिपोर्ट्स ये भी कह रही है कि इरान इसरेल के उपर सीधा हमला नहीं करेगा खुद हमला नहीं करेगा बलकि इसके लिए किसी संगठन का सहारा लिया जा सकता ह और अब रिपोर्ट्स यही बता रही हैं कि इरान यह जो हमला करेगा वो हमला वो कर सकता है प्रोक्सी मिलीशिया के जरीए यह दरसल एक संगठन है और इसी संगठन का इस्तेमाल इरान अब इस्रेल के ओपर हमले के ले करने बाला है बताईए जा रहा है कि ड्रोन तयार हो चुके है रोकेट से हमला किया जाएगा लेकिन अभी थोड़ा इंतजार इरान की तरफ से किया जा रहा है ऐसी भी खबरें हैं जो अमेरिका की तरफ से भी बताई जा रही है कि रमजान का महीना बीच जाए ये इंतजार इरान की तरफ से किया जा सकता है लेकिन इस बात की पुष्टी नहीं की गई है मतलब रमजान का महीना बीतने के बाद ही इरान हमला करेगा इस्रेल के ऊपर ऐसी कोई पुष्टी किसी रिपोर्ट पे नहीं की गई है पर अमेरिका भी अभी इस वक्त डरा हुआ है क्योंकि किसी भी तरह का दो देशों का एक और युद्ध वेश्वा अभी धेल नहीं सकता है अचा खबरें ये भी है कि इरान भी नहीं चाहता है कि वो किसी तरह इस हमले में फसे लेकिन हाँ जो हमला उसके ओपर किया गया है उसका वो बदला भी लेना चाहता है मतलब साम भी मर जाए लाठी भी ना तूटे कुछ ऐसी ही रणनीती इरान इस वक्त बनाने में लगा हुआ है और खासकर इसलिए भी कि इरान को ये लग रहा है कि अगर अटाइक डारेक्ट हमारी तरह से हुआ तो फिर युद्ध भी तैह है इसके साथ-साथ ये संभावन भी इससे इंकार नहीं किया जा सकता कि इरान पूरी तरह से सक्षम शायद इसरेल को मज़ा चखाने में ना हो और ऐसी स्थिती में अगर युद्ध होता है या डारेक्ट अटाइक किया जाता है इरान की तरह से इसरेल के उपर और मुझ के अगर इरान को ही खानी पड़ती तो इसलिए एरान ये बिल्कुल नहीं चाहता है कि इसरेल पर हमला करके वो खुद फंसे लेकिन ये भी जरूर है कि एरान बदला लेना चाहता है तो वो समय क्या होगा, वो जगा क्या होगी, जहां से हमले को अंजाम दिया जाता है, इरान क्या अपनी ही भूमी का इस्तमाल करेगा, सीरिया का इस्तमाल करेगा, ये सब अभी सवालों के घेरे में है, लेकिन अमेरिका की खूफिया रिपोर्ट ये साफ साफ तस्दीक कर रह ही है कि इरान इस रेल से बदला जरूर लेगा